हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जनरल साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मेनली प्रीवियस HPSSC Hamirpur के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स, इन क्वेश्चंस के मैं आपको जितने भी आंसर बताऊंगा वो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही बताऊंगा जो हमीरपुर बोर्ड ने जारी की थी। ये क्वेश्चंस आपको आगामी HPSSC, JBT commission, SI conductor, JOIT post code 965, panchayat auditor और वेरियस एग्जाम जो हमीरपुर बोर्ड द्वारा आने वाले टाइम में कंडक्ट किए जाने हैं, उन सभी एग्जाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, आपको पता होगा, आपको, आपके एग्ज़ाम में, हर किसी एग्ज़ाम में जनरल साइंस के 10 से 12 क्वेश्चन तो पूछे ही जाते हैं। 10 से 12 जो क्वेश्चन है वो जनरल साइंस के पूछे ही जाते हैं। तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन जो हैं वो आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आपने इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप HP TET की तैयारी भी कर रहे हो तो इसके लिए भी मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहां पर आपको HP TET के रिगार्डिंग 150 प्लस वीडियोज़ आपको देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 117 में बोला गया कि गुरुत्वाकर्षण का सार्वभौमिक नियम जो था वो प्रतिपादित किया था, किसने किया था? The universal law of gravitation is attributed to. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 117 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, न्यूटन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। गुरुत्वाकर्षण का जो सार्वभौमिक नियम जो था वो प्रतिपादित किया था न्यूटन ने। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब न्यूटन के लॉज के बारे में हम बात कर लेते हैं, न्यूटन लॉज ऑफ मोशन के बारे में। तो सबसे पहले न्यूटन का जो लॉ ऑफ मोशन है, फिजिक्स के पिता न्यूटन ने सन सोलह सौ सतासी में, कब ये भी आपने याद रखना है, न्यूटन ने सन सोलह सौ सतासी में अपनी पुस्तक, अपनी पुस्तक जो थी, उनकी बुक जो थी प्रिंसिपिया में, इसमें प्रिंसिपिया बुक में सबसे पहले गति के नियम को प्रतिपादित किया था, लॉज ऑफ मोशन को उसने उसमें बताया था। इसमें अपनी पुस्तक जो है प्रिंसिपिया, ये आपने नोट डाउन कर लेना है, यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो फर्स्ट अब थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। न्यूटन ने तीन लॉज दिए थे। Newton first law of motion जो था वो बोलता था कि यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो वे विराम अवस्था में रहेगी यदि वे एक समान चाल से सीधी रेखा में चल रही है और वैसी ही चलती रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बाह्य बल यानी कि बाहर से बल लगाकर उसकी वर्तमान अवस्था में परिवर्तन ना किया जाए। ये भी आपने याद रखना है। इसके एग्जाम्पल जो प्रथम जो लॉ था न्यूटन का फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन जो था उसे गैलीलियो का नियम या जड़त्व का नियम भी कहते हैं। इसके जो एग्जाम्पल हैं न्यूटन के फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन के वो कौन-कौन से हैं, जैसे ठहरी हुई मोटर या रेलगाड़ी के अचानक चल पड़ने पर उसमें जो बैठे यात्री होते हैं वो पीछे की ओर झुक जाते हैं। उसके एक और एग्जाम्पल है, कंबल को हाथ से पकड़कर डंडे से पीटने पर धूल के कण झड़कर गिर पड़ते हैं। ये भी न्यूटन का फर्स्ट लॉ का एग्जाम्पल है। चलती हुई चलती हुई मोटर कार के अचानक रुकने पर उसमें बैठे यात्री जो हैं वो आगे की ओर झुक जाते हैं, जैसे ब्रेक लगती है तो आपने देखा होगा जो उसमें बस या किसी भी व्हीकल में जो बैठे पैसेंजर्स होते हैं, यात्री होते हैं, वो आगे की ओर झुक जाते हैं, तो वो न्यूटन के फर्स्ट लॉ का एग्जाम्पल है। उसी तरह न्यूटन का जो सेकंड लॉ कहता है कि किसी वस्तु पर कार्य करने वाला बल का जो मान होता है वो वस्तु के द्रव्यमान तथा वस्तु के उत्पन्न त्वरण के गुणनफल के समानुपात होता है। जैसे फोर्स जो होती है वो मास इंटू एक्सेलरेशन होती है। फोर्स जो होती है वो किसके इक्वल होती है, मास इंटू एक्सेलरेशन, ये भी आपने याद रखना है। इसको एग्जाम्पल जो है जैसे गाड़ियों में शोकर जो लगाए जाते हैं, क्रिकेट खिलाड़ी जब गेंद को आपने देखा होगा मैचेस में जब क्रिकेट खिलाड़ी गेंद को कैच करते समय अपने हाथों को थोड़ा पीछे कर लेते हैं, जब वो कैच कर लेते हैं तो हाथ को पीछे कर लेते हैं, वो न्यूटन के सेकंड लॉ का एग्जाम्पल है। और कांच के बर्तन को पैक करने से पहले भूसे अथवा कागज़ में लपेटा जाता है, ये भी आपने देखा होगा, वो भी न्यूटन का सेकंड लॉ है। और न्यूटन थर्ड लॉ जो बोलता है, न्यूटन थर्ड लॉ जो बोलता है कि प्रत्येक क्रिया यानी कि प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। जैसे मान लो आपने किसी दीवार पे कोई गेंद फेंकी है, मान लो आपने कोई गेंद फेंकी है दीवार से, तो जिस फोर्स से आपने वो दीवार पे वो गेंद फेंकी है उसी फोर्स से वो गेंद वापस आई है, वो न्यूटन का तीसरा लॉ कहता है। जैसे बंदूक से गोली चलाने पर चलाने वाले को पीछे की ओर धक्का लगना, ये एग्जाम्पल है। रॉकेट को उड़ाने में ये भी न्यूटन का थर्ड लॉ है। नाव से किनारे पर कूदने पर नाव का पीछे की ओर हट जाना, ये एग्जाम्पल जो है वो न्यूटन के थर्ड लॉ कहता है, ये भी आपने याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। The universal law of gravitation is attributed to Newton. गुरुत्वाकर्षण का जो सार्वभौमिक नियम जो था वो प्रतिपादित किया था न्यूटन ने अपनी पुस्तक प्रिंसिपिया में, उसने सबसे पहले इसके बारे में बताया था 1687 में। क्वेश्चन नंबर 118 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 118 में बोला गया कि किसी निकाय द्वारा उसके गति के गति के गुण द्वारा धारित ऊर्जा है। The energy possessed by a body by virtue of its motion is. तो किसी निकाय द्वारा उसके गति के गुण द्वारा धारित जो ऊर्जा होती है वो कौन सी होती है? क्वेश्चन नंबर 118 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, वो काइनेटिक एनर्जी होती है, इसे काइनेटिक एनर्जी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं एनर्जी के बारे में। अब तो आपको पता होगा एनर्जी क्या होती है। किसी वस्तु की कार्य करने की क्षमता को उस वस्तु की ऊर्जा कहा जाता है। ऊर्जा, इसका जो एसआई यूनिट है वो क्या है? वो जूल है। किसकी? ये एनर्जी की बात कर रहे हैं, जूल है। और आपको पता होगा कार्य द्वारा जो प्राप्त ऊर्जा होती है वो यांत्रिक ऊर्जा कहलाती है, जो दो प्रकार की होती है। कौन कौन सी? एक होती है काइनेटिक, एक होती है पोटेंशियल एनर्जी। ये भी आपने याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। The energy possessed by a body by virtue of its motion is kinetic energy.
क्वेश्चन नंबर 119 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 119 में बोला गया कि the transfer of the transfer of heat by the physical movement of matter is called. पदार्थ की भौतिक गति के द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण क्या कहलाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 119 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, उसे कन्वेक्शन कहते हैं। The transfer of heat by the physical movement of matter is called convection. संवहन कहते हैं पदार्थ की भौतिक भौतिक गति के द्वारा ऊष्मा का जो स्थानांतरण होता है वो संवहन कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब डिटेल में थोड़ा डिस्कस करते हैं ऊष्मा के बारे में, हीट के बारे में। तो हीट क्या होती है? ऊष्मा जो है वो ऊर्जा है जिसमें हम वस्तु की गर्माहट का हमें एहसास होता है। क्या होता है? हीट में हमें वस्तु की गर्माहट का एहसास होता है। इसका जो ऐसा यूनिट है वो कैलोरी है, किलो कैलोरी है तथा जूल है। एक कैलोरी जो होती है वो किसके इक्वल होती है ये आपको पता होना चाहिए। वन कैलोरी जो होती है, एक कैलोरी इक्वल होती है किसके बराबर? Four point one eight six joule के बराबर। ये आपने नोट डाउन कर लेना है। एक कैलोरी जो होती है वो four point one eight six joule के बराबर होती है। और वस्तु के ताप को मापने के लिए जो यंत्र प्रयोग किया जाता है उसे थर्मामीटर कहते हैं। ये आपको पता होगा। वस्तु के ताप को मापने के लिए जो यंत्र यूज़ किया जाता है उसे थर्मामीटर कहते हैं। मानव शरीर का जो सामान्य टेम्परेचर होता है वो कितना होता है? सेल्सियस में होता है आपका सैंतीस डिग्री सेल्सियस, जबकि फ़ारेनहाइट में अगर आपसे पूछा जाए तो वो 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। ये किसका होता है? एक मानव शरीर का जो सामान्य ताप होता है, नॉर्मल टेम्परेचर जो होता है वो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है सेल्सियस में, और फ़ारेनहाइट में होता है 98.4। एक क्वेश्चन यहाँ से और डिराइव हो जाता है कि किस किस डिग्री पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट जो होते हैं दोनों की वैल्यू सेम होती है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया, ये आपने नोट डाउन कर लेना है। तो माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस पर, कितने पर? माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस पर फ़ारेनहाइट और सेल्सियस की दोनों की वैल्यू जो होती है वो सेम होती है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। और जो डॉक्टरी थर्मामीटर जो होता है उसकी जो रेंज होती है वो नाइन्टी सिक्स डिग्री फ़ारेनहाइट से लेकर one hundred ten degree Fahrenheit तक के माप को मापता है। ये भी आपने याद रखना है। Question number one one two zero पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 120 में बोला गया कि मानव कर्ण की श्रवण परास है, the audible range of for human ear is. तो मानव शरीर की जो सुनने की जो क्षमता है वो कितनी है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 120 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है। 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक जो साउंड है वो रेंज है हमारे ह्यूमन ईयर की सुनने की। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ऑडिबल रेंज जो होती है वो 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज के बीच की आवृत्ति वाली तरंगों को श्रव्य तरंगें कहते हैं। इन तरंगों को हमारे कान जो है वो सुन सकते हैं, इस रेंज तक हमारे कान जो है वो सुन सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर 121 पे चलते हैं। चमगादड़ अंधेरे में उड़ सकता है, bats can fly in the dark because of. तो जो चमगादड़ जो होते हैं वो आपने देखा होगा, वो रात के अंधेरे में उड़ सकता है। क्यों उड़ सकता है, किस कारण उड़ सकता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, अल्ट्रासोनिक के कारण। किसके कारण? अल्ट्रासोनिक के कारण जो चमगादड़ होती है वो रात के अंधेरे में उड़ सकता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 122 में बोला गया है, क्वेश्चन नंबर 122 में बोला गया कि दाढ़ी बनाने के लिए किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? Which mirror is used as a shaving mirror. तो शेविंग मिरर आपको पता होगा, शेविंग मिरर कौन सा मिरर होता है? क्वेश्चन नंबर 122 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, अवतल दर्पण। कनकेव मिरर जो है वो यूज़ किया जाता है as a shaving mirror. Option number A जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब थोड़ा डिटेल में डिस्कस करते हैं, जैसे कनकेव मिरर और कहाँ कहाँ यूज़ होते हैं, ये आपने नोट डाउन कर लेना है। मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, क्वेश्चन यहाँ से पूछ लिए जाते हैं। कनकेव मिरर जो होता है, अवतल मिरर जो होता है वो आपको पता है दाढ़ी बनाने में ये यूज़ होता है। आँख, कान और नाक के डॉक्टर के द्वारा उपयोग में लाया जाता है। और गाड़ी की जो हेडलाइट में, ये भी आपने याद रखना है, जो गाड़ी की हेडलाइट्स होती हैं, व्हीकल की जो हेडलाइट होती हैं, वो वहाँ पे कनकेव मिरर यूज़ होता है। उसी तरह कन्वेक्स मिरर के बारे में बात करते हैं। कन्वेक्स मिरर जो है वो कहाँ कहाँ यूज़ होता है? गाड़ी के में चालक को सीट के पास पीछे के दृश्य को देखने में, आपने देखा होगा वो ड्राइविंग सीट के पास जो साइड में जो मिरर लगे होते हैं, जो पीछे देखने के, पीछे के दृश्य को देखने के लिए, वो कन्वेक्स मिरर होता है, जबकि गाड़ी की हेडलाइट पे जो होते हैं वो कनकेव मिरर होता है। तो इसका, इस कारण इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा, दाढ़ी बनाने के लिए कनकेव मिरर यूज़ होता है। बाकी कहाँ कहाँ होता है? आँख, कान, नाक के डॉक्टर के द्वारा उपयोग में लाया जाता है। गाड़ी की हेडलाइट में भी कनकेव मिरर यूज़ होता है। क्वेश्चन नंबर 123 पे चलते हैं। विद्युत बल्ब में जो फिलामेंट बना होता है वो in an electric bulb the filament is made of. तो विद्युत बल्ब में जो फिलामेंट होता है वो किससे बना होता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा 123 का, वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, टंगस्टन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, वो टंगस्टन से बना होता है। क्वेश्चन नंबर 124 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 124 में बोला गया है कि क्वेश्चन नंबर 124 में बोला गया कि हाइड्रोजन बम जो है is hydrogen bomb is based on. तो हाइड्रो, हाइड्रोजन बम जो है वो आधारित है किसके ऊपर आधारित है? क्वेश्चन नंबर 124 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, न्यूक्लियर फ्यूजन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Hydrogen bomb is based on nuclear fusion. अब थोड़ा न्यूक्लियर फ्यूजन और फ्यूजन के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन के बारे में। तो न्यूक्लियर, न्यूक्लियर फ्यूजन जो है जिसमें कोई भारी नाभिक दो या दो से अधिक मध्यम आकार के नाभिकों में टूट जाता है, इससे सामान्यतः न्यूट्रॉन तथा अधिक मात्रा में ऊर्जा जो है वो उत्सर्जित होती है। इसका प्रयोग नाभिकीय रिएक्टर तथा परमाणु बम, एटम बम में किया जाता है। किसका? न्यूक्लियर फ्यूजन का। उसी तरह न्यूक्लियर फ्यूजन के बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। न्यूक्लियर फ्यूजन जो है वो ये न्यूक्लियर फ्यूज़न जो है वो एक क्रम है जिसमें दो या दो से अधिक हल्के नाभिक संयुक्त होकर भारी नाभिक बनाते हैं। इसका उपयोग जो है वो हाइड्रोजन बम में किया जाता है। सूर्य की ऊर्जा भी नाभिकीय संलयन यानी कि न्यूक्लियर फ्यूज़न अभिक्रियाओं का परिणाम है, ये भी आपने याद रखना है। तो इसका, इस कारण जो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, hydrogen bomb is based on nuclear fusion. उसी तरह atom bomb is based on वो किस पे होगा, वो न्यूक्लियर फ्यूजन पे होगा, ये भी आपने याद रखना है। इसी तरह एक क्वेश्चन होता है इग्निशन टेम्परेचर क्या होता है। तो इग्निशन टेम्परेचर जो होता है वे टेम्परेचर जिसमें आग लग जाती है, ये भी आपने याद रखना है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 125 में बोला गया कि which acid is used in lead storage batteries. तो सीसा संचायक सेल में कौन सा एसिड जो है वो प्रयुक्त होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो which acid is used in lead storage batteries, तो लेड स्टोरेज बैटरी में कौन सा एसिड यूज होता है। क्वेश्चन नंबर 125 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, सल्फ्यूरिक एसिड जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। सल्फ्यूरिक एसिड जो है वो लेड स्टोरेज बैटरीज में यूज़ होता है। अब एसिड के बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। एसिड क्या होता है, ये जो पदार्थ होते हैं जिनका स्वाद में ये सौर होते हैं, खट्टे होते हैं तथा नीले लिटमस पत्र को ये लिटमस पेपर को ये रेड कर देते हैं। और वे पदार्थ जो जलीय विलयन में H प्लस आयन देते हैं वो कौन से हैं, वो आपका एच सी एल है, या जो प्रोटॉन देते हैं और जैसे C H three C O H या तो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं, ये भी आपने याद रखना है। चींटी या मक्खी के डंक में फॉर्मिक एसिड उपस्थित होता है, मेथनोइक एसिड भी इसे कहते हैं, ये भी आपने याद रखना है, जिसके कारण चींटी या मक्खी के काटने पर दर्द या जलन का अनुभव होता है। चींटी या मक्खी के डंक में फॉर्मिक एसिड होता है, मेथनोइक एसिड होता है, जिसके कारण चींटी या मक्खी के काटने पर दर्द का, दर्द या जलन का अनुभव होता है, ये भी आपने याद रखना है। जैसे सिट्रिक एसिड के जो स्रोत हैं वो कौन से हैं, वो खट्टे, खट्टी चीज़ें जो होती हैं जैसे नींबू, संतरा, अंगूर। और टार्टरिक एसिड जो है वो इमली में होगा। एसिटिक, एसिटिक एसिड जो है उसके स्रोत हैं सिरका हो गया। लैक्टिक एसिड जो है वो दही है उसका स्रोत। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो है वो अमाशय में है। ऑक्सैलिक एसिड जो है वो टोमेटो में है, टमाटर में है, ये भी आपने याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 126 पे चलते हैं। ब्लीचिंग पाउडर, तो ब्लीचिंग पाउडर, ब्लीचिंग पाउडर है, ब्लीचिंग पाउडर किसे कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 126 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इसे ब्लीचिंग पाउडर कहते हैं। इसका जो सूत्र है ये भी आपने याद रखना है। ब्लीचिंग पाउडर का जो सूत्र होता है वो C A O C L two, ये आपने नोट डाउन करना है। C A O C L two जो है वो ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र होता है। उसी तरह बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट और हैं, जैसे धावन सोडा, कास्टिक सोडा जो है वो किसे कहते हैं।
तो सामान्य रूप से सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट को, सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट को कोस्टिक सोडा या धावन सोडा कहते हैं। इसे कांच, साबुन तथा कागज उद्योग में तथा जल की स्थायी कठोरता, कठोरता को दूर करने के लिए किया जाता है। उसी तरह बेकिंग सोडा है या खाने का सोडा जिसे कहा जाता है, बेकिंग सोडा का जो सूत्र है वो क्या है, वो N A H C O three जो है, N A H C O three जो है वो बेकिंग सोडा का ये सूत्र है। ब्लीचिंग पाउडर आपको लग गया पता। उसके बाद प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है उसका जो सूत्र है इसे मेनली कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट है। इसका जो कैल्शियम, इसका प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो सूत्र है वो क्या है, C A S O four point half H two, ये कैल्शियम प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र है। टूटी हुई हड्डियों का प्लास्टर करने में, खिलौना व सजावटी सामान बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्ताईस पे चलते हैं। Which is a good conductor of heat and electricity, ऊष्मा और विद्युत का सुचालक कौन है? तो ग्रेफाइट जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Graphite is a good conductor of heat and electricity. Question number एक सौ अट्ठाईस पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठाईस में बोला गया कि ब्रोंज is an, तो कांसा है एक, तो कांसा क्या है, कांसा आपको पता होगा ये एक मिक्सचर है। Bronze is, bronze is a mixture. अब ये मिक्सचर किस चीज़, किस किस का है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो कांसा जो है वो कॉपर और टिन का है, ये आपने नोट डाउन करना है, कॉपर और टिन का ये मिक्सचर है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस पे चलते हैं। Glass is best described as a, तो कांच श्रेष्ठ वर्णित है, तो ग्लास को बेस्ट डिस्क्राइब किया जाता है सुपर कूल्ड लिक्विड, एक अतिशीतित द्रव के रूप में glass is best, best described as super cool liquid. Option number C इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीस पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीस जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें बोला गया है कि which is a synthetic polymer, तो इनमें से कौन सा संश्लेषित, संश्लेषित बहुलक है? तो आपको पता होगा पॉलीमर क्या है। पॉलीमर, पॉलीमराइजेशन जो है इसमें जिसमें बड़ी संख्या में सरल अणु, अणु एक दूसरे से संयोग करके उच्च अणु भार का एक वृहत अणु बनाते हैं। सेलुलोज जो, सेलुलोज जो है वो प्रा-, प्राकृतिक बहुलक का उदाहरण है। रबड़ में कार्बन ब्लैक मिलाकर इसे कठोर बनाया जाता है, ये भी आपने याद रखना है। तो इसका, इस कारण जो सिंथेटिक पॉलीमर कौन सा है, क्वेश्चन नंबर एक सौ तीस का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, nylon is a synthetic polymer. Question number एक सौ इकतीस पे चलते हैं। Which is not a true snake, तो इनमें से कौन सा एक वास्तविक सर्प नहीं है। क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतीस का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, ग्लास स्नेक जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर एक सौ बत्तीस पे चलते हैं। वेरी वेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? Beri beri is caused by the deficiency of which vitamin, तो वेरी वेरी आपको पता होगा ये किस बेरी बेरी जो रोग है वो किसकी कमी से होता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, नन ऑफ these जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आपको पता होगा जो वेरी वेरी जो रोग होता है वो विटामिन किसकी कमी से होता है? ये क्वेश्चन हमने कई बार डिस्कस किया है, ये विटामिन बी की कमी से होता है। किसकी? विटामिन बी वन की कमी से। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ऑप्शन में नहीं है, विटामिन बी वन की कमी से, थायमीन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। क्वेश्चन नंबर 133 पे चलते हैं। Excess of water in body result in, शरीर में जल की अधिकता के परिणाम स्वरूप होता है, क्या होता है? नन ऑफ these इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ऑप्शन में नहीं है। आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि शरीर में जल की अधिकता के कारण क्या होता है। क्वेश्चन नंबर 134 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 134 में बोलता है कि दर्द निवारक दवा को क्या कहते हैं? Pain relieving drugs are known as. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन में नहीं है, नन ऑफ these इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पेसमेकर इज रिलेटेड टू, तो पेसमेकर संबंधित है किससे ये संबंधित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Question number, question number one thirty two, one thirty two का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, नन ऑफ these जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। आपको पता होगा पेसमेकर जो है वो हार्ट से रिलेटेड होता है, ये आपने नोट डाउन करना है, pacemaker is related to heart. इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, iron is abundantly found in, तो आयरन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। तो आयरन कहाँ पाया जाता है प्रचुर मात्रा में? ग्रीन वेजिटेबल्स में, हरी सब्जियों में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, आयरन प्रचुर मात्रा में हरी सब्जियों में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने जनरल साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जो प्रीवियस HPSSC हमीरपुर के एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स इन क्वेश्चंस के मैंने आपको जितने भी आंसर बताए वो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही बताए हैं जो हमीरपुर बोर्ड ने जारी की थी। तो फ्रेंड्स आपने इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स जरूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो थैंक यू फ्रेंड्स।